जो अपनी ताकत पर भरोसा रखते हैं वो आगे बढ़ते हैं और उधार की ताकत वाले घायल हो जाते हैं। सफलता हमेशा असफलता के स्तंभ पर खड़ी होती है, इसलिए किसी को भी असफलता से घबराना नहीं चाहिए। हमारी यात्रा चाहे कितनी भी कष्टदायक हो, हमारी राह कितनी भी भयानक और पथरीली क्यों न हो, फिर भी हमें आगे बढ़ना ही है। सफलता का दिन दूर हो सकता है, पर उसका आना अनिवार्य है। अगर जीवन में संघर्ष न रहे, किसी भी भय का सामना न करना पड़े, तब जीवन का आधा स्वाद ही समाप्त हो जाता है। ऐसे ही कथन कहने वाले सुभाष चंद्र बोस जी का आज जन्म दिवस है। दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Uday में। दोस्तों, आज नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्म दिवस है। दोस्तों, सुभाष चंद्र बोस एक महान स्वतंत्रता सेनानी थे। उन्हें नेताजी के नाम से जाना जाता था। उनका जन्म 23 जनवरी अठारह सौ सत्तानवे को कटक, उड़ीसा में एक हिंदू परिवार में हुआ था। उनके पिता का नाम जानकीनाथ बोस था और उनकी माता का नाम प्रभावती देवी था। वह स्कूल में बहुत मेधावी छात्र थे। उन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा कटक से और मैट्रिक की शिक्षा कोलकाता से और बीए की शिक्षा 1918 में कलकत्ता विश्वविद्यालय से की थी। बाद में उनके पिता ने उन्हें भारतीय सिविल सेवा आईसीएस में परीक्षा में बैठने के लिए इंग्लैंड भेज दिया। वे पास हो गए और सेवा में शामिल हो गए, लेकिन जल्द ही उन्होंने भारतीय सिविल सेवा से इस्तीफा दे दिया और स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लेने के लिए भारत लौट आए। वह अपने राजनीतिक गुरु राष्ट्रवादी देशबंधु चितरंजन दास से बहुत प्रभावित थे। उन्होंने लोगों को स्वतंत्रता संग्राम में शामिल होने के लिए प्रेरित किया। सुभाष चंद्र बोस ने स्वराज नामक समाचार पत्र के माध्यम से ब्रिटिश शासन का कड़ा विरोध किया। वह सिंगापुर चले गए और अपनी खुद की इंडियन नेशनल आर्मी आईएनए बनाई, जिसे आज़ाद हिंद फौज के नाम से भी जाना जाता है। उन्होंने अपनी सेना को दिल्ली चलो और जय हिंद का नारा दिया। उन्होंने अपने महान शब्दों के माध्यम से अपनी सेना को प्रेरित किया कि तुम मुझे खून दो और मैं तुम्हें आज़ादी दूँगा। अंग्रेजी सेना से मुक्त करने के लिए उन्होंने क्या बोला था? तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूँगा। ऐसा माना जाता है कि 1945 में ताइवान में एक विमान दुर्घटना में नेताजी की मृत्यु हो गई, लेकिन उनकी मृत्यु का रहस्य अभी भी अनसुलझा है। नेताजी हमेशा जीवित रहेंगे हर भारतीय के दिल में एक चिरस्थायी प्रेरणा के रूप में। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम महान स्वतंत्रता सेनानी नेताजी सुभाष चंद्र के बारे में शॉर्ट में, संक्षेप में उनकी जीवनी का अध्ययन किए हैं। दोस्तों, यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने और भी दोस्तों के पास शेयर करिए, लाइक करिए और यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching this video. जो अपनी ताकत पर भरोसा रखते हैं वो आगे बढ़ते हैं और।